Good afternoon. इस वीडियो में हम CollabCAD, जो कि अटल इनोवेशन मिशन के तहत हाल ही में शुरू किया गया है, उस पर चर्चा करेंगे। साथ ही कोविड-19 के चलते टिंकर फ्रॉम होम की शुरुआत की गई है और इन्हीं से संबंधित इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं Atal innovation mission, Atal tinkering labs, Atal Bihari Vajpayee ji के नाम पर शुरू Atal Bhujal Yojna और अटल टनल भी इस वीडियो में कवर किए गए हैं। सबसे पहले हम देखते हैं CollabCAD क्या है। अटल नवाचार मिशन, नीति आयोग और राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र यानी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने संयुक्त रूप से एक कंप्यूटर सक्षम सॉफ्टवेयर सिस्टम CollabCAD launch किया है। यह एक विदेशी त्रिआयामी कंप्यूटर एडेड डिजाइन प्रणाली है जो विभिन्न उपयोगकर्ताओं को वर्चुअल 3D space में प्रतिरूप बनाने और शॉप फ्लोर के लिए इंजीनियरिंग ड्राइंग तैयार करने में मदद करती है। It has been developed by the National Informatics Centre, New Delhi, Bhabha Atomic Research Centre, Navi Mumbai and Vikram Sarabhai Space Centre, Thiruvananthapuram. Why CollabCAD? इस पहल का उद्देश्य देश भर में अटल टिंकरिंग लेबोरेटरीज के छात्रों को रचनात्मकता और कल्पना के मुक्त प्रवाह के साथ 3D design बनाने और संशोधित करने के लिए एक शानदार मंच प्रदान करना है। यह एक अद्भुत सॉफ्टवेयर प्रणाली है जो छात्रों को असंख्य 3D design बनाने में सक्षम बनाएगी। यह सॉफ्टवेयर छात्रों को पूरे नेटवर्क में डेटा तैयार करने और स्टोरेज और विजुअलाइजेशन के लिए उसी डिज़ाइन डेटा का समवर्ती रूप से प्रयोग करने में सक्षम बनाती है। भारत भर में स्थापित ATL यानी Atal Tinkering Labs बच्चों को उनके नवोन्मेषी विचारों और रचनात्मकता में निखार लाने का अवसर प्रदान करते हैं। इसके बाद हम चर्चा करेंगे अटल इनोवेशन मिशन की। यह मिशन भारत सरकार की प्रमुख पहल है जिसका प्रयोजन देश में नवाचार एवं उद्यमिता की संस्कृति को बढ़ावा देना है। इस मिशन का कार्य देश के अंदर नवाचार के वातावरण पर दृष्टि रखने के लिए एक बहुआयामी अवसंरचना का निर्माण करना है, जिससे विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से नवाचार पारिस्थितिक तंत्र में क्रांति लाई जा सके। अटल नवाचार मिशन के दो प्रमुख कार्य हैं, स्वरोजगार और प्रतिभा के उपयोग के द्वारा उद्यमिता को बढ़ावा देना। इसके लिए नवाचार करने वालों को सफल उद्यमी बनाने के लिए नियमित सहायता और मंत्रणा दोनों ही दी जाएगी।
Atal tinkering labs. Atal tinkering labs वे प्रयोगशालाएं हैं जिनमें 3D printer, robotics, sensor technology उपकरण, इंटरनेट प्रणाली और सूक्ष्म इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों की व्यवस्था होती है। प्रयोगशाला का उद्देश्य है कि बच्चे पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तकीय ज्ञान की परिधि से बाहर निकलकर रचनात्मक गतिविधियां संपन्न करें। अटल इनोवेशन स्कीम के तहत देश के 98% अधिक स्मार्ट शहरों में और 93% जिलों में ऐसी प्रयोगशालाएं तैयार हो रही हैं। कक्षा 6 से 10 तक की पढ़ाई करने वाले सरकारी विद्यालयों के अतिरिक्त स्थानीय निकायों अथवा निजी न्यासों संस्थाओं में भी ये लैब स्थापित किए जाएंगे। ATAL Tinkering लैब स्थापित करने के लिए अटल नवाचार मिशन अनुदान देगा। इस अनुदान में 10 लाख रुपए की एकमुश्त स्थापना राशि के अतिरिक्त अधिकतम 5 वर्षों तक प्रयोगशाला के संचालन हेतु 10 लाख रुपए भी दिए जाएंगे। ATAL Tinkering Labs कार्यक्रम ने देश भर के बच्चों की ईजी टू लर्न ऑनलाइन संसाधनों तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए टिंकल फ्रॉम होम अभियान शुरू किया है, ताकि वे खुद को उपयोगी कार्यों में व्यस्त रखें। इस पहल का उद्देश्य बच्चों को स्वयं के प्रयासों से सीखने और प्रोत्साहित करते हुए उनकी रचनात्मकता और नवीनता में निखार लाना है। Tinker from Home has been started in light of the current situation of COVID-19. The ATL program has launched a Tinker from Home campaign to ensure that the children across the country have access to useful, easy-to-learn online resources to keep themselves fruitfully occupied. Atal Innovation Mission has also launched the Game Development Module as part of the Tinker from Home campaign. It is an online platform through which students can learn to create their own games and also share it with others. This platform envisages to make students transition from game players to game makers. इसके बाद हम चर्चा करेंगे Atal Bhujal Yojana की। Atal Bhujal Yojana की नोडल एजेंसी है Department of Water Resources, River Development and Ganga Rejuvenation, Ministry of Jal Shakti. Atal Bhujal Yojana का उद्देश्य सामुदायिक भागीदारी के माध्यम से देश के प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में भूजल प्रबंध में सुधार करना है।
This scheme will be implemented through Jal Jeevan Mission in identified areas covering 8,350 villages in 78 districts of 7 states: Rajasthan, Gujarat, Karnataka, Madhya Pradesh, Maharashtra, Uttar Pradesh and Haryana. इस योजना में विश्व बैंक और केंद्र सरकार की हिस्सेदारी 50-50% की है। यह योजना गुजरात, महाराष्ट्र, हरियाणा, कर्नाटक, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के जल की कमी वाले क्षेत्रों हेतु प्रस्तावित है। केंद्रीय भूजल बोर्ड की विगत वर्ष की रिपोर्ट के अनुसार देश में 6,584 भूजल ब्लॉकों में से 1,034 ब्लॉकों का अत्यधिक उपयोग हुआ है। सामान्यतः इन्हें डार्क जोन कहा जाता है। डार्क जोन यानी पानी के संकट की स्थिति। What are the components of Atal Bhujal Yojana? There are two components: institutional strengthening and capacity building component and incentive component. Under the institutional strengthening and capacity building component, for strengthening institutional arrangements for sustainable groundwater management in the states and improving monitoring networks, capacity building, strengthening of water user associations. Incentive component, for incentivizing the states for improved groundwater management practices, data dissemination, preparation of water security plans, implementation of management interventions through convergence of ongoing schemes, adopting demand-side management practices, etc. The expected impact of Atal Bhujal Yojana. Local communities participate करेंगी तो जल जीवन मिशन की सस्टेनेबिलिटी बढ़ेगी। डबलिंग the farmers income एक महत्वपूर्ण मुद्दा रहा है। पानी रहेगा तो खेती में भी उन्नति होगी, भूजल प्रबंध में सुधार होगा और पानी को एफिशिएंटली यूज किया जा सकेगा। Promotion of efficient and equitable use of ground water and behavioral change at community level will be ensured. Now let us have a look at the Jal Jeevan Mission. Jal Jeevan Mission is a central government initiative under the Ministry of Jal Shakti. Approved by the Union Cabinet on 13th August 2019, it provides access to safe and adequate drinking water in an integrated and holistic manner to all Indians in a priority of the government. The mission's goal is to provide Har Ghar Jal, piped water supply to all households in rural India, safe and adequate water through individual household tap connections by 2024. Atal Bhujal Yojana के बाद हम चर्चा करेंगे अटल टनल की।
अटल टनल पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के 95th birthday पर रोहतांग टनल का नाम बदलकर अटल टनल कर दिया गया। कहाँ है ये Atal tunnel? Atal tunnel 8.8 kilometres long tunnel है जो पीर पंजाल रेंज में स्थित है। 3100 मीटर की ऊंचाई पे दुनिया की सबसे लंबी सुरंग है। It is a highway tunnel being built under the Rohtang Pass in the eastern Pir Panjal range of Himalayas on the Leh Manali highway. Passes और उनकी लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने लिपुलेख विवाद के बारे में ना पढ़ा हो तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Coming back to Atal Tunnel, the tunnel will be one of the longest road tunnels in India and is expected to reduce the distance between Manali and Keylong by about 46 kilometers. ये इंडिया का सबसे बड़ा रोड टनल होगा और मनाली से केलोंग की दूरी लगभग 46 किलोमीटर कम कर देगा। If you like the video, please share it. Thank you. Have a good day.